Welcome to shorthand helpline. Good morning stenography series में आप सभी का स्वागत है, जहां आपको मिलता है प्रतिदिन सत्तर, अस्सी, सौ और एक सौ बीस शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन, यानी बैक टू बैक आपको मिलेंगे चार डिक्टेशन, जो कि होगा सत्तर शब्द प्रति मिनट, अस्सी शब्द प्रति मिनट, सौ शब्द प्रति मिनट और एक सौ बीस शब्द प्रति मिनट। तो जितनी भी आपकी स्पीड हो, स्पीड के अकॉर्डिंग डिक्टेशन लिख सकते हैं। जो ये editorial है वो दैनिक जागरण से लिया गया है। इसमें आपको सत्तर शब्द प्रति मिनट बिल्कुल वैसे ही बोला जाएगा जैसा राजस्थान हाईकोर्ट में बोला जाता है, तो आप उसे ध्यान से लिखिए। एंड इसकी पीडीएफ भी आपको Telegram ग्रुप में मिल जाएगी। Telegram ग्रुप ज्वाइन करने के लिए आपको सर्च करना है Steno Helpline या shorthand helpline, वहाँ पे आपको शो होगा। आप बस ज्वाइन बटन पे क्लिक करके आप ज्वाइन हो सकते हैं, किसी भी डिस्क्रिप्शन लिंक की आवश्यकता नहीं है। अगर आप WhatsApp Group से जुड़ना चाहते हैं तो भी डिस्क्रिप्शन ज्वाइन कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। वहाँ पर आपको दस ग्रुप्स व्हाट्सएप के बनाए गए हैं, कोई ना कोई ज़रूर खाली होगा ताकि आप उसे ज्वाइन कर सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आप डिक्टेशन के कठिन वर्ड्स और उनके outlines को, फिर इसके बाद हम डिक्टेशन स्टार्ट करेंगे। वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि ऐसे ही प्रतिदिन हम आपके लिए डिक्टेशन लेकर आते रहें। देशव्यापी लॉकडाउन, तो देशव्यापी के लिए दशा, देश, दिशा का शब्द चिन्ह होता है, लेकिन हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं द, क्योंकि दो द दो प्रकार से लिखा जाता है, एक फर्स्ट साइड से एंड दूसरा सेकंड साइड से। तो सेकंड वाला हमने लिखा है देश, और व्यापी के लिए केवल ब लिखा है या प लिखें आप, और लॉकडाउन के लिए ल और छोटा थोड़ा सा बड़ा करेंगे तो क भी जुड़ जाएगा और ड और न का आंकड़ा लगा देंगे तो ये हो जाएगा देशव्यापी लॉकडाउन। नेक्स्ट है निज़ामुद्दीन, तो निज़ामुद्दीन के लिए न, ज और म लिखा और दिन के लिए दिन दीदिया का शब्द चिन्ह होता है, लेकिन हम यहाँ पे न का आंकड़ा जरूर लगाएंगे ताकि हमें समझ में आए। नेक्स्ट है आपराधिक लापरवाही, तो अपराध का शब्द चिन्ह आपराधिक बनाने के लिए हमने क से कट कर दिया एंड लापरवाही का फिक्स आउटलाइन इसमें जोड़ दिया है। नेक्स्ट है मानसिक रूप से, तो मानसिक म पे आ की मात्रा इसलिए लाइन के ऊपर लिखेंगे न, श और क। रूप से का ये रूल होता है, र कट करके और श का आंकड़ा बनाते हैं तो रूप से उसे पढ़ते हैं। नेक्स्ट है आर्थिक व्यावसायिक, तो आर्थिक के लिए र और क लिखते हैं तो आर्थिक पढ़ा जाता है। वैसे आर्थिक दो प्रकार से लिखा जाता है, र थ को छोटा करके भी, लेकिन ये ज़्यादा ईजी होता है ताकि हम इसमें शब्द आसानी से जोड़ सकते हैं। नेक्स्ट है आर्थिक व्यापारिक, सेम दो शब्द आए थे तो हमने इसके आगे पीछे लिख लिया है ताकि आपको ज़्यादा कठिनाई ना हो डिफ्रेंशिएट करने में। तो आर्थिक व्यापारिक के लिए ब व लिखा, प और क लिख दिया हमने। वैसे तो व्यापारी का शब्द चिन्ह अलग होता है, लेकिन यहाँ पे हमने दोनों को एक साथ लिखने के लिए और इजी बनाने के लिए ये रूल अप्लाई किया है। नेक्स्ट है तौर तरीके, तो त में र का आंकड़ा, फिर त में र का आंकड़ा, फिर क। तौर तरीका ना पढ़ लें इसलिए हमने सेकंड प्लेस पर मात्रा लगाई है। नेक्स्ट है तालमेल, तालमेल के लिए त और त में ल का आंकड़ा। या तो आप चाहें तो इधर से लिखें या उधर से लिखें, मैंने दोनों साइड से आपको बताया हुआ है क्योंकि ये आउटलाइन बहुत बार आ चुकी है। तालमेल, सतर्कता के साथ स का आंकड़ा, त में र का आंकड़ा और क फिर त का आंकड़ा और के साथ का रूल अप्लाई कर देंगे इसमें, तो ये हो जाएगा सतर्कता के साथ। तो अब पढ़ते हैं हम डिक्टेशन की तरफ, जो कि है सत्तर शब्द प्रति मिनट, फिर उसके बाद अस्सी, फिर सौ, फिर एक सौ दस। वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। सत्तर शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद। स्टार्ट। कोरोना के कहर से बचने के लिए लागू किए गए देशव्यापी लॉकडाउन का एक सप्ताह गुजर गया। पूर्णविराम। प्रारंभ में जो तमाम कठिनाइयाँ उभर आई थीं, वे धीरे धीरे दूर होती दिख रही हैं। पूर्णविराम। चूँकि भारत दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला देश है और उसे यकायक खुद को तमाम बंधनों में बांधना पड़ा, इसलिए कुछ न कुछ समस्याएं तो बनी ही रहेंगी। पूर्णविराम। इन समस्याओं का सामना और समाधान करते हुए लॉकडाउन के शेष दो सप्ताह संयम के साथ व्यतीत करने के अलावा और कोई उपाय नहीं। पूर्णविराम। इस दौरान कहीं कोई बड़ी समस्या न खड़ी होने पाए, यह सरकारों और उनकी एजेंसियों के साथ समाज को भी देखना होगा। पूर्णविराम। पैरा। कम से कम वैसा जमावड़ा तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए जैसा दिल्ली के निज़ामुद्दीन इलाके में हुआ। पूर्णविराम। यहाँ तबलीगी जमात के लोगों ने बड़ी संख्या में एकत्रित होकर जिस तरह देश भर में कोरोना वायरस का संक्रमण फैला दिया, वह आपराधिक लापरवाही के अलावा और कुछ नहीं। पूर्णविराम। इस कृत्य से हर किसी को सबक सीखने के साथ ही लॉकडाउन की शेष अवधि को सफल बनाने में कोई कसर नहीं उठा रखनी चाहिए। पूर्णविराम पैरा। फिलहाल यह कहना कठिन है कि दो सप्ताह बाद क्या हालात बनेंगे, लेकिन समझदारी इसी में है कि यह मानकर न चला जाए कि चौदह अप्रैल के बाद सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। पूर्णविराम देश दुनिया का अनुभव यही बता रहा है कि हमें कोरोना वायरस के खौफ से आसानी से मुक्ति नहीं मिलने वाली। पूर्णविराम इसके लिए मानसिक रूप से तैयार रहें कि हमें अरसे तक उसके साए में जीना पड़ सकता है। पूर्णविराम कोरोना वायरस से उपजी कोविड नाइन्टीन महामारी एक बड़ी हद तक तो नियंत्रित हो सकती है, लेकिन अभी इसके आसार नहीं कि उससे पूरी तरह छुटकारा मिल जाएगा। पूर्णविराम इन हालात में यह आवश्यक है कि एक ओर जहां इसकी रूपरेखा बनाई जाए कि बदले हालात में हमारा सामाजिक व्यवहार कैसा हो, वहीं दूसरी ओर इसकी कि आर्थिक व्यावसायिक गतिविधियों का सावधानी के साथ संचालन कैसे किया जाए। क्वेश्चन मार्क पैरा। यह सही समय है कि प्रधानमंत्री की ओर से गठित मंत्री समूह अपनी सक्रियता बढ़ाए और दो सप्ताह बाद के हालात से निपटने के तौर तरीके तय करने पर मंथन करे। पूर्णविराम यदि लॉकडाउन के दौरान आवश्यक सेवाओं से जुड़ी आर्थिक व्यापारिक गतिविधियां संचालित हो सकती हैं तो फिर दो सप्ताह बाद अन्य कारोबारी गतिविधियों को भी सतर्कता के साथ संचालित करने के तौर तरीके तय हो सकते हैं। पूर्णविराम। निसंदेह ये तौर तरीके ऐसे होने चाहिए जिससे दुनिया भर को त्रस्त कर रही महामारी को सिर उठाने का मौका न मिलने पाए। बदले हालात का सामना करने और साथ ही उससे तालमेल बैठाने की तैयारी वक्त की मांग भी है और ज़रूरत भी। पूर्ण विराम। सत्तर शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब आ रही है अस्सी शब्द प्रति मिनट की डिक्टेशन की। तो हम ये बता दें कि जितनी स्पीड लिखी होती है, सत्तर शब्द प्रति मिनट स्पीड लिखी है तो मतलब सत्तर शब्द प्रति मिनट ही है। अस्सी शब्द प्रति मिनट लिखी है तो मतलब अस्सी शब्द प्रति मिनट ही है। जितना लिखा रहता है स्पीड उतना ही होता है, ना कम ना ज़्यादा, एक सेकंड भी कम या ज़्यादा नहीं होता। बाई चांस एक सेकंड या अधिक या कम हो जाता है। तो अगर आपको लिखने में नहीं आया है तो इसका मतलब यह नहीं है कि डिक्टेशन की स्पीड ज़्यादा है या कम है। तो आप लोग थोड़ा सा विवेक का पर्चा दीजिए, डिक्टेशन को लिखिए, अगर नहीं पसंद आ रहा है तो मत लिखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अस्सी शब्द प्रति मिनट। स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद। स्टार्ट। कोरोना के कहर से बचने के लिए लागू किए गए देशव्यापी लॉकडाउन का एक सप्ताह गुजर गया। प्रारंभ में जो तमाम कठिनाइयाँ उभर आई थीं, वे धीरे धीरे दूर होती दिख रही हैं। चूँकि भारत दुनिया का दूसरा सबसे अधिक आबादी वाला देश है और उसे यकायक खुद को तमाम बंधनों में बांधना पड़ा, इसलिए कुछ न कुछ समस्याएँ तो बनी ही रहेंगी। इन समस्याओं का सामना और समाधान करते हुए लॉकडाउन के शेष दो सप्ताह संयम के साथ व्यतीत करने के अलावा और कोई उपाय नहीं। इस दौरान कहीं कोई बड़ी समस्या न खड़ी होने पाए, यह सरकारों और उनकी एजेंसियों के साथ समाज को भी देखना होगा।
कम से कम वैसा जमावड़ा तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए जैसा दिल्ली के निजामुद्दीन इलाके में हुआ। यहाँ तबलीगी जमात के लोगों ने बड़ी संख्या में एकत्रित होकर जिस तरह देश भर में कोरोना वायरस का संक्रमण फैला दिया, वह आपराधिक लापरवाही के अलावा और कुछ नहीं। इस कृत्य से हर किसी को सबक सीखने के साथ ही लॉकडाउन की शेष अवधि को सफल बनाने में कोई कसर नहीं उठा रखनी चाहिए। फिलहाल यह कहना कठिन है कि दो सप्ताह बाद क्या हालात बनेंगे, लेकिन समझदारी इसी में है कि यह मानकर न चला जाए कि 14 अप्रैल के बाद सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। देश दुनिया का अनुभव यही बता रहा है कि हमें कोरोना वायरस के खौफ से आसानी से मुक्ति नहीं मिलने वाली। इसके लिए मानसिक रूप से तैयार रहें कि हमें अरसे तक उसके साए में जीना पड़ सकता है। कोरोना वायरस से उपजी कोविड 19 महामारी एक बड़ी हद तक तो नियंत्रित हो सकती है, लेकिन अभी इसके आसार नहीं कि उससे पूरी तरह छुटकारा मिल जाएगा। इन हालात में यह आवश्यक है कि एक ओर जहाँ इसकी रूपरेखा बनाई जाए कि बदले हालात में हमारा सामाजिक व्यवहार कैसा हो, वहीं दूसरी ओर इसकी भी कि आर्थिक व्यावसायिक गतिविधियों का सावधानी के साथ संचालन कैसे किया जाए। यह सही समय है कि प्रधानमंत्री की ओर से गठित मंत्री समूह अपनी सक्रियता बढ़ाए और दो सप्ताह बाद के हालात से निपटने के तौर तरीके तय करने पर मंथन करे। यदि लॉकडाउन के दौरान आवश्यक सेवाओं से जुड़ी आर्थिक व्यापारिक गतिविधियाँ संचालित हो सकती हैं, तो फिर दो सप्ताह बाद अन्य कारोबारी गतिविधियों को भी सतर्कता के साथ संचालित करने के तौर तरीके तय हो सकते हैं। निसंदेह ये तौर तरीके ऐसे होने चाहिए जिससे दुनिया भर को त्रस्त कर रही महामारी को सिर उठाने का मौका न मिलने पाए। बदले हालात का सामना करने और साथ ही उससे तालमेल बैठाने की तैयारी वक्त की मांग भी है और ज़रूरत भी। अस्सी शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है सौ शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सौ शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन। उसके पहले भी प्लीज़ लाइक को, वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। और जो लोग ज़्यादा से ज़्यादा डिक्टेशन लिखना चाहते हैं, अस्सी शब्द प्रति मिनट, पचासी शब्द प्रति मिनट, नब्बे शब्द प्रति मिनट, बिल्कुल राजस्थान के जैसा, तो प्लीज़ आप आप हमारे हैप्पी stenography को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि हम यूट्यूब पर ज़्यादा से ज़्यादा डिक्टेशन अपलोड नहीं कर सकते। हम ज़्यादा से ज़्यादा चार डिक्टेशन अपलोड कर रहे हैं चार स्पीड में, तो वो बहुत होता है हमारे लिए। हम अपने व्यस्त समय में से इतना समय अगर हम निकाल रहे हैं तो हम इतना निकाल पाते हैं। अगर अगर ज़्यादा से ज़्यादा डिक्टेशन लिख लिखना चाहते हैं तो प्लीज़ हैप्पी stenography को ज्वाइन करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। सौ शब्द प्रति मिनट स्टार्ट होगा फोर सेकेंड बाद। स्टार्ट। कोरोना के कहर से बचने के लिए लागू किए गए देशव्यापी लॉकडाउन का एक सप्ताह गुजर गया। प्रारंभ में जो तमाम कठिनाइयाँ उभर आई थी वे धीरे धीरे दूर होती दिख रही हैं। चूँकि भारत दुनिया का दूसरा सबसे अधिक आबादी वाला देश है और उसे यकायक खुद को तमाम बंधनों में बांधना पड़ा, इसलिए कुछ न कुछ समस्याएँ तो बनी ही रहेंगी। इन समस्याओं का सामना और समाधान करते हुए लॉकडाउन के शेष दो सप्ताह संयम के साथ व्यतीत करने के अलावा और कोई उपाय नहीं। इस दौरान कहीं कोई बड़ी समस्या न खड़ी होने पाए, यह सरकारों और उनकी एजेंसियों के साथ समाज को भी देखना होगा।
कम से कम वैसा जमावड़ा तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए जैसा दिल्ली के निजामुद्दीन इलाके में हुआ। यहाँ तबलीगी जमात के लोगों ने बड़ी संख्या में एकत्रित होकर जिस तरह देश भर में कोरोना वायरस का संक्रमण फैला दिया, वह आपराधिक लापरवाही के अलावा और कुछ नहीं। इस कृत्य से हर किसी को सबक सीखने के साथ ही लॉकडाउन की शेष अवधि को सफल बनाने में कोई कसर नहीं उठा रखनी चाहिए। फिलहाल यह कहना कठिन है कि दो सप्ताह बाद क्या हालात बनेंगे, लेकिन समझदारी इसी में है कि यह मानकर न चला जाए कि 14 अप्रैल के बाद सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। देश दुनिया का अनुभव यही बता रहा है कि हमें कोरोना वायरस के खौफ से आसानी से मुक्ति नहीं मिलने वाली। इसके लिए मानसिक रूप से तैयार रहें कि हमें अरसे तक उसके साये में जीना पड़ सकता है। कोरोना वायरस से उपजी कोविड 19 महामारी एक बड़ी हद तक तो नियंत्रित हो सकती है, लेकिन अभी इसके आसार नहीं कि उससे पूरी तरह छुटकारा मिल जाएगा। इन हालात में यह आवश्यक है कि एक ओर जहाँ इसकी रूपरेखा बनाई जाए कि बदले हालात में हमारा सामाजिक व्यवहार कैसा हो, वहीं दूसरी ओर इसकी भी कि आर्थिक व्यावसायिक गतिविधियों का सावधानी के साथ संचालन कैसे किया जाए। यह सही समय है कि प्रधानमंत्री की ओर से गठित मंत्री समूह अपनी सक्रियता बढ़ाएँ और दो सप्ताह बाद के हालात से निपटने के तौर तरीके तय करने पर मंथन करें। यदि लॉकडाउन के दौरान आवश्यक सेवाओं से जुड़ी आर्थिक व्यापारिक गतिविधियाँ संचालित हो सकती हैं तो फिर दो सप्ताह बाद अन्य कारोबारी गतिविधियों को भी सतर्कता के साथ संचालित करने के तौर तरीके तय हो सकते हैं। निसंदेह ये तौर तरीके ऐसे होने चाहिए जिससे दुनिया भर को त्रस्त कर रही महामारी को सिर उठाने का मौका न मिलने पाए। बदले हालात का सामना करने और साथ ही उससे तालमेल बैठाने की तैयारी वक्त की मांग भी है और ज़रूरत भी।
सौ शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है 120 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की। 120 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त होगा कुछ ही सेकंड बाद। सॉरी, स्टार्ट होगा। 120 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट होगा थ्री सेकंड बाद। यह अंतिम डिक्टेशन है। स्टार्ट। कोरोना के कहर से बचने के लिए लागू किए गए देशव्यापी लॉकडाउन का एक सप्ताह गुजर गया। प्रारंभ में जो तमाम कठिनाइयाँ उभर आई थीं, वे धीरे धीरे दूर होती दिख रही हैं। चूँकि भारत दुनिया का दूसरा सबसे अधिक आबादी वाला देश है और उसे यकायक खुद को तमाम बंधनों में बांधना पड़ा, इसलिए कुछ न कुछ समस्याएँ तो बनी ही रहेंगी। इन समस्याओं का सामना और समाधान करते हुए लॉकडाउन के शेष दो सप्ताह संयम के साथ व्यतीत करने के अलावा और कोई उपाय नहीं। इस दौरान कहीं कोई बड़ी समस्या न खड़ी होने पाए, यह सरकारों और उनकी एजेंसियों के साथ समाज को भी देखना होगा। कम से कम वैसा जमावड़ा तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए जैसा दिल्ली के निजामुद्दीन इलाके में हुआ। यहाँ तबलीगी जमात के लोगों ने बड़ी संख्या में एकत्रित होकर जिस तरह देश भर में कोरोना वायरस का संक्रमण फैला दिया, वह आपराधिक लापरवाही के अलावा और कुछ नहीं। इस कृत्य से हर किसी को सबक सीखने के साथ ही लॉकडाउन की शेष अवधि को सफल बनाने में कोई कसर नहीं उठा रखनी चाहिए। फिलहाल यह कहना कठिन है कि दो सप्ताह बाद क्या हालात बनेंगे, लेकिन समझदारी इसी में है कि यह मानकर न चला जाए कि 14 अप्रैल के बाद सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। देश दुनिया का अनुभव यही बता रहा है कि हमें कोरोना वायरस के खौफ से आसानी से मुक्ति नहीं मिलने वाली। इसके लिए मानसिक रूप से तैयार रहें कि हमें अरसे तक उसके साए में जीना पड़ सकता है। कोरोना वायरस से उपजी कोविड 19 महामारी एक बड़ी हद तक तो नियंत्रित हो सकती है, लेकिन अभी इसके आसार नहीं कि उससे पूरी तरह छुटकारा मिल जाएगा। इन हालात में यह आवश्यक है कि एक ओर जहां इसकी रूपरेखा बनाई जाए कि बदले हालात में हमारा सामाजिक व्यवहार कैसा हो, वहीं दूसरी ओर इसकी भी कि आर्थिक व्यावसायिक गतिविधियों का सावधानी के साथ संचालन कैसे किया जाए।
यह सही समय है कि प्रधानमंत्री की ओर से गठित मंत्री समूह अपनी सक्रियता बढ़ाए और दो सप्ताह के बाद के हालात से निपटने के तौर तरीके तय करने पर मंथन करे। यदि लॉकडाउन के दौरान आवश्यक सेवाओं से जुड़ी आर्थिक व्यापारिक गतिविधियां संचालित हो सकती हैं तो फिर दो सप्ताह बाद अन्य कारोबारी गतिविधियों को भी सतर्कता के साथ संचालित करने के तौर तरीके तय हो सकते हैं। निसंदेह ये तौर तरीके ऐसे होने चाहिए जिससे दुनिया भर को त्रस्त कर रही महामारी को सिर उठाने का मौका न मिलने पाए। बदले हालात का सामना करने और साथ ही उससे तालमेल बैठाने की तैयारी वक्त की मांग भी है और ज़रूरत भी। 120 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। ऐसे ही आपको प्रतिदिन डिक्टेशन मिल सके इसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें ताकि जो भी वीडियोस हम अपलोड करें उसके नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिल जाए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay home, stay happy and stay safe.